जाऊंगा। अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा।
हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही।
अल्ट्राटेक ही क्यों?
आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है।
घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर एक। UltraTech, India's number one cement.
प्यारे भाइयों और बहनों, नमस्कार। अमृत काल खंड में स्वतंत्रता दिवस के महाउत्सव में हर आयु वर्ग के लोगों ने आत्मनिर्भर जम्मू कश्मीर के जागरण की मसाल अगली पीढ़ी को सौंपी है। स्वाधीनता सेनानियों की पुण्य स्मृति तथा राष्ट्रीय निर्माण के संकल्प ने जम्मू कश्मीर को एक प्राकृतिक बुद्ध क्षेत्र के रूप में परिवर्तित कर दिया है। इस अमृत महोत्सव में जम्मू कश्मीर के सांस्कृतिक, आध्यात्मिक आभा मंडल ने पूर्वजों की समृद्ध विरासत, वसीयत और भविष्य के लक्ष्य को एकाकार कर नए जम्मू कश्मीर के अभ्युदय के रास्ते तय करने की ठानी है। 15 अगस्त का अमृत उत्सव भोर का पाखी था, जिसने एक नई सुबह, एक नए युग की शुरुआत का संकेत दिया है। मैं सभी नागरिकों, सभी श्रोताओं के प्रति हर घर तिरंगा उत्सव की अंतः ऊर्जा में बढ़ चढ़कर योगदान देने के लिए हृदय से कृतज्ञता ज्ञापित करता हूं। एक श्लोक है, कलिः शयानो भवति संजिहा नस्तु द्वापरः, उत्तिष्ठम स्तेत्रा भवति कृतम संपदयते चरणः। जो सो रहा है वह कली है, नींद से उठ बैठने वाला द्वापर है, उठकर खड़ा हो जाने वाला त्रेता है, लेकिन जो चल पड़ता है वह स्वर्ण युग बन जाता है। जम्मू कश्मीर में एक नई गति आई है, जो नैतिक मूल्यों के साथ सही दिशा में चलने की प्रेरणा दे रही है। इस अमृत महोत्सव में हमने चार बड़े संकल्प लिए हैं। जम्मू कश्मीर को भयमुक्त, भ्रष्टाचार मुक्त, नशा मुक्त और रोजगार युक्त यूटी बनाना है। बुजुर्गों, नौजवानों, महिलाओं को इस अभियान में योगदान देना होगा, तभी हम अपने संकल्पों की सिद्धि और 75 वर्ष की उपलब्धियों का विस्तार कर पाएंगे। हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि जनभागीदारी ही प्रशासनिक व्यवस्था का आधार है और इसने जमीनी स्तर पर कार्यक्रमों के क्रियान्वयन को नए अर्थ दिए हैं। प्रत्येक व्यक्ति की गरिमा, उसकी आवश्यकताएं, समता और सामाजिक न्याय को संरक्षित रखना इस अमृत कालखंड का संकल्प है और आप सभी के सहयोग से हम यह लक्ष्य को प्राप्त कर सकेंगे। महात्मा गांधी ने 10 सितंबर 1930 के अपने एक लेख में लिखा था, मैं ऐसे भारत के लिए कोशिश करूंगा जिसमें गरीब से गरीब लोग भी यह महसूस करेंगे कि यह उनका देश है, जिसके निर्माण में उनकी आवाज का महत्व है।
आतंक के खिलाफ, भ्रष्टाचार के खिलाफ इस अभियान को असरदार बनाने के लिए लोक शक्ति को जागृत होकर आगे आना होगा। जनभागीदारी और समन्वय हमारी संस्कृति की अनोखी विशेषता है, जिसमें शांति एवं क्रांति का समावेश है। मैं समझता हूं, हमारी जितनी भी चुनौतियां हैं, उनका समाधान भी इसी में निहित है। जब एक जलते हुए दीपक से बुझे हुए दीपक को जलाया जाता है, तो जलता दीपक कुछ खोता नहीं है, बल्कि बुझे दीपक को कुछ मिल जरूर जाता है। ऐसे ही हर एक क्षेत्र में हमें मिलकर बुझे दीपक को जलाना है। इसका एक उत्कृष्ट उदाहरण भदरवा के तीन गांव भरोवा, खालो और संतारा हैं। इन तीनों गांवों में पहले मक्के और पशुओं के चारे की खेती होती थी। साल में इनकी आमदनी कभी भी 1 लाख रुपए से ज्यादा नहीं होती थी। मोहम्मद शफी शेख ने इस इलाके में हार्टिकल्चर तथा मेडिसिनल प्लांट की शुरुआत की थी। उनसे प्रेरित होकर तीनों गांवों के लोगों ने कृषि विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिकों की मदद से इटालियन नाशपाती लगाना शुरू किया। बहुत से किसान भाइयों ने हार्टिकल्चर डिपार्टमेंट के स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम को ज्वाइन किया तथा प्रशासन द्वारा दी गई आर्थिक मदद से खेती में डाइवर्सिफिकेशन किया। आज शफी शेख की सालाना आमदनी 25 लाख रुपए है। इन गांवों की लगभग 165 फैमिलीज ने अपने लैंड को आर्चर्ड में परिवर्तित कर दिया है। आसपास के जिले के लोग भी अब इन तीन गांवों के क्लस्टर को जम्मू संभाग का एग्जॉटिक फ्रूट हब कहते हैं। पर्यावरण संरक्षण को लेकर चलाए जा रहे जागरूकता अभियान का भी असर अब व्यापार एवं लोगों के व्यवहार दोनों में दिखाई पड़ रहा है। Srinagar के नौजवान एंटरप्रेन्योर सैयद जलीस कादरी ने चाय के प्लास्टिक कप की जगह अर्दन कप्स कुल्हड़ को कश्मीर वैली में प्रचलित करने के लिए एक यूनिट शुरू की है। उनके प्रयासों से कश्मीर घाटी के अनेक स्थानों पर चाय, लस्सी के दुकानदार प्लास्टिक कप की बजाय कुल्हड़ रख रहे हैं। सभी पीढ़ियों के लोग भी अब कुल्हड़ पसंद करने लगे हैं तथा शादी, ब्याह के उत्सव और अवसर पर जलीस कादरी के कुल्हड़ की मांग बढ़ गई है। मैं बारंबार इस बात पर जोर देता हूं कि पर्यावरण संरक्षण की चेतना समाज के सबसे निचले स्तर तक पहुंचनी आवश्यक है, तभी यह हमारी रोजमर्रा की जिंदगी का हिस्सा बन सकता है। पर्यावरण संरक्षण के लिए सस्टेनेबल लाइफस्टाइल को अपनाना जरूरी है और कुल्हड़ तो सदियों से हमारी परंपरा का हिस्सा रहा है। मुझे पूर्ण विश्वास है, जलीस कादरी साहब का यह प्रशंसनीय प्रयास अवाम के सभी वर्ग को अपनी परंपरा की अच्छाई को अपनाने के लिए प्रेरित करेगा।
Srinagar के ही अब्दुल रहीम भट्ट पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में अवाम के लिए उत्प्रेरक का काम कर रहे हैं। बिना किसी संस्था की मदद से अपनी पूंजी लगाकर रहीम साहब ने कश्मीर घाटी में दो लाख पेड़ लगाए हैं और 2030 तक उनका लक्ष्य 10 लाख पेड़ लगाने का है। जो कुछ यहाँ अर्जित किया है, उसका कुछ हिस्सा समाज को वापस लौटाने की उनकी भावना काबिल तारीफ है। हम सभी का यह प्राथमिक दायित्व है कि विकास के रास्ते पर चलते हुए प्राकृतिक संसाधनों को विनाश से बचाने को प्राथमिकता दें। हमारे प्राकृतिक संसाधन सीमित हैं और उनका बने रहना खुशहाल समाज के लिए आवश्यक है। रियासी डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली अनीता देवी जी नारी शक्ति का जीता जागता उदाहरण है। दूर दराज के पहाड़ी इलाकों की चुनौतियों को अनीता जी ने अवसर में बदल दिया है। अपने आसपास के गांवों की तेरह सौ महिलाओं को इकट्ठा करके उन्होंने एक सेल्फ हेल्प ग्रुप की स्थापना की। आज सभी महिलाएँ वोकल फॉर लोकल अभियान को आगे बढ़ाते हुए जंगली घास से हैंडीक्राफ्ट के प्रोडक्ट्स बना रही हैं और सीजनल फ्रूट्स में वैल्यू एडिशन कर नए ऑर्गेनिक उत्पाद भी तैयार कर रही हैं। नारी सशक्तिकरण की मुहिम से जम्मू कश्मीर की महिलाएँ न सिर्फ़ आर्थिक रूप से अपने पैरों पर खड़ी हो रही हैं, बल्कि उनके ज़रिए गाँव तथा समाज में भी सार्थक बदलाव हो रहा है। मैं ईश्वर से कामना करता हूँ कि अनीता जी तथा उन जैसी अन्य बहनें अपने उद्देश्य में दिनों दिन अधिक सफल हों। जम्मू कश्मीर प्रशासन महिलाओं को आर्थिक अधिकारों के साथ साथ शैक्षिक और सामाजिक तौर पर अधिकार संपन्न बनाने के लिए कृत संकल्पित है। मैंने हमेशा इस बात को स्वीकार किया है कि सभी गतिविधियों में स्त्रियों का योगदान पुरुषों के बराबर होता है। इसलिए सर्वतोमुखी विकास के लिए उनका आर्थिक रूप से सशक्त होना आवश्यक है। डोडा से रेवा रैना ने महिला सशक्तिकरण तथा वीमेन एंटरप्रेन्योर से संबंधित कुछ सुझाव भेजे हैं। रेवा ने लिखा है कि जम्मू कश्मीर प्रशासन को विमेन एंटरप्रेन्योर्स की स्पेशल ट्रेनिंग वर्कशॉप के लिए विशेष प्रावधान बनाना चाहिए। उन्होंने लिखा है कि ऐसी विमेन एंटरप्रेन्योर्स जो स्मॉल स्केल कंपनी चला रही हैं, उनके प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग के लिए एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म तैयार किया जाए ताकि उन्हें अच्छी कीमत मिल सके। रेवा ने आगे लिखा है कि विमेन एंटरप्रेन्योर्स के लिए इंटीग्रेटेड कैपिटल मैकेनिज्म की व्यवस्था आवश्यक है। जो विमेन एंटरप्रेन्योर्स अपने बिज़नेस स्केल को बढ़ाना चाहती हैं, उनके लिए स्पेशल फाइनेंस की व्यवस्था की जानी चाहिए। रेवा, आपके सुझाव के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। पिछले दो वर्षों में प्रशासन ने विमेन एंटरप्रेन्योर्स के लिए कई कार्यक्रम एवं योजनाएँ शुरू की हैं। हौसला, तेजस्विनी, उम्मीद जैसे कार्यक्रमों के ज़रिए हमने कोशिश की है कि उन्हें आर्थिक मदद के साथ ज़रूरी ट्रेनिंग तथा स्किल अपग्रेडेशन के व्यापक अभियान से जोड़ा जाए। 2021-22 के वित्तीय वर्ष में अपना खुद का रोजगार शुरू करने के लिए 1840 करोड़ रुपए की आर्थिक मदद भी विभिन्न बैंकों के जरिए दी गई है। हमने इस अभियान में MTC model, market network, training तथा कंटिन्यूअस सपोर्ट को अपनाया है, ताकि व्यक्तिगत सहायता के साथ विमेन एंटरप्रेन्योर्स का एक मजबूत इकोसिस्टम जम्मू कश्मीर में स्थापित किया जा सके। Jammu Kashmir trade promotion organisation ने National Institute for Micro Small and Medium Enterprises तथा इंडिया एसएमई फोरम एवं फ्लिपकार्ट के साथ पार्टनरशिप की है। इससे हमें जम्मू कश्मीर की विमेन एंटरप्रेन्योर्स को देश के अन्य राज्यों की विमेन एंटरप्रेन्योर्स के नेटवर्क से जोड़ने में मदद मिली है। तेजस्विनी स्कीम के अंतर्गत पिछले वित्तीय वर्ष में 2000 बच्चियों को एंटरप्रेन्योर्स बनाया गया है और उन्हें 102 करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता भी दी गई है। सभी एंटरप्रेन्योर्स को जेकेईडीआई द्वारा स्किल डेवलपमेंट की ट्रेनिंग भी सुनिश्चित की गई है। सितंबर में हौसला स्कीम का दूसरा फेज शुरू होगा और आपके इंटीग्रेटेड कैपिटल और ट्रेनिंग पर फोकस तरीके से प्लान बनाने के लिए मैं जेकेटीपीओ को अवश्य निर्देश दूंगा। कुपवाड़ा से अल्ताफ हुसैन ने जम्मू तथा कश्मीर संभाग में पहाड़ियों से घिरे खूबसूरत गार्डन्स के बेहतर रखरखाव के संबंध में मुझे एक पत्र भेजा है। अल्ताफ ने लिखा है कि ज्यादातर गार्डन्स में लैंडस्केप एक्सपर्ट्स की कमी है और floriculture department trained man power का इस्तेमाल करके इन गार्डन्स का बेहतर रखरखाव कर सकता है। अल्ताफ ने आगे लिखा है कि बहुत से नौजवानों ने प्रशासन के स्किल डेवलपमेंट इनिशिएटिव के अंतर्गत लैंडस्केपिंग की ट्रेनिंग दी है और प्रशासन गार्डन्स के संरक्षण में युवा टैलेंट पूल का इस्तेमाल कर सकता है। फ्लोरिकल्चर के ही संबंध में गांदरबल के पीरजादा विकार शाह ने मुझे एक पत्र भेजा है। विकार शाह ने लिखा है कि कृषि में डाइवर्सिफिकेशन के ऑप्शन में फ्लोरिकल्चर को औपचारिक रूप से शामिल करना चाहिए, क्योंकि जम्मू कश्मीर में फ्लावर्स की वैरायटी और क्वालिटी दोनों देश के अन्य राज्यों से बेहतर है। विकार शाह ने चार मुख्य बातों की चर्चा की है। फ्लोरल क्रॉप्स की जानकारी किसानों तक पहुंचाने का प्रयास, वैल्यू एडिशन, स्टोरेज फैसिलिटी तथा मार्केट लिंकेज। विकार शाह ने आगे लिखा है कि क्षेत्रीय स्तर पर मॉडल नर्सरीज तथा फ्लोरल प्लांटिंग मटेरियल के लिए इस सेक्टर से जुड़े कोऑपरेटिव सोसाइटी के प्रमोशन पर भी विचार किया जा सकता है। अल्ताफ और विकार, आपके पत्र के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। पिछले दो वर्षों में फ्लोरिकल्चर डिपार्टमेंट में मैसिव स्केल पर रिफॉर्म्स किए गए हैं और आज की तारीख में डिपार्टमेंट ग्यारह हजार कैनाल में फैले 275 गार्डन्स को संचालित कर रहा है। हमने कोशिश की है कि दोनों डिवीजन में थीम पार्क की स्थापना की जाए और इस वर्ष रामबन का ट्यूलिप गार्डन भी तैयार कर लिया गया है।
अगले वर्ष मार्च अप्रैल में Srinagar की तरह वहां भी ट्यूलिप शो आयोजित किया जाएगा। ये सच है कि बहुत सी पोजीशन सालों से रिक्त हैं। पिछली रिव्यू मीटिंग में भी उस विषय पर चर्चा हुई थी। डिपार्टमेंट ने ऐसे सौ पदों को चिन्हित करके जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट को भेज दिया है और मैं उम्मीद करता हूं कि जल्द ही उन पदों को भरने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। विकार साहब, मैं फ्लोरिकल्चर के पोटेंशियल पर आपके ख्यालात से पूर्णतया सहमत हूं। पिछले वर्ष हमने किसानों को फ्लोरिकल्चर कल्टीवेशन के लिए प्रेरित करने का अभियान चलाया है। वर्तमान में लगभग 190 हेक्टेयर एरिया में फूलों की खेती हो रही है, जिसमें छप्पन हेक्टेयर एरोमेटिक प्लांट्स हैं। मिशन एरोमा के तहत जम्मू डिवीजन में एक नई क्रांति का जन्म हुआ है और लेवेंडर फ्लावर की खेती से किसान भाइयों की आमदनी में कई गुना वृद्धि हुई है। पिछले वर्ष फ्लावर कल्टीवेशन से किसानों को करीब 19.77 करोड़ रुपए की आमदनी हुई थी और इस वर्ष हमने 40 करोड़ रुपए के उत्पादन का लक्ष्य रखा है। इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं कृषि, हार्टिकल्चर से जुड़े लोगों से, खासकर युवाओं से अपील करना चाहता हूं कि फ्लोरिकल्चर डिपार्टमेंट तथा भारत सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं का लाभ उठाएं और बढ़ चढ़कर आत्मनिर्भर जम्मू कश्मीर के निर्माण में अपना योगदान दें। मैं फ्लोरिकल्चर डिपार्टमेंट को भी निर्देश दूंगा कि दोनों डिवीजन में विभिन्न योजनाओं के बारे में अवेयरनेस कार्यक्रम चलाए जाएं और इस तरह के आयोजन में बायर्स सेलर्स मीट का भी आयोजन किया जाए। आपके कोऑपरेटिव सोसाइटी के सुझाव पर भी मैं डिपार्टमेंट ऑफ कोऑपरेटिव को अवश्य आवश्यक कार्रवाई का निर्देश दूंगा। जम्मू से Inner Wheel Club charity organisation की प्रेसिडेंट श्रीमती अनीता गोयल ने यूटी में वाइब्रेंट सिविल सोसाइटी के इकोसिस्टम तथा सिविल सोसाइटी प्रशासन के संबंधों के बारे में मुझे कुछ सुझाव भेजे हैं। अनीता जी ने लिखा है कि जिस प्रकार जम्मू कश्मीर प्रशासन अपनी पॉलिसी मेकिंग में आम आदमी के सुझावों को शामिल कर रहा है, उसी तरह सिविल सोसाइटी के साथ भी संवाद के लिए एक प्लेटफार्म निर्मित कर उनके सुझावों पर भी विचार किया जा सकता है। मेरा आग्रह होगा कि ये जो प्लेटफार्म है, इसमें आपको भी मैं आमंत्रण देता हूं, आइए और इस प्लेटफार्म पर सुझाव दीजिए। उन्होंने दो उदाहरण के जरिए सिविल सोसाइटी तथा प्रशासन के संबंधों में प्रगाढ़ता लाने का अनुरोध किया है। उनका कहना है कि ट्राइबल डिपार्टमेंट द्वारा शुरू किए गए इनिशिएटिव जैसे ट्राइबल म्यूजियम, ट्राइबल स्कूल तथा लाइब्रेरी के बारे में ज्यादा से ज्यादा लोगों को जागरूक करने, नए स्थानों पर उन सुविधाओं को पहुंचाने में सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन मदद कर सकती है।
सरकार द्वारा चलाई जा रही विभिन्न योजनाओं के बारे में भी सिविल सोसाइटी ग्रुप्स अपने फील्ड वर्कर्स के जरिए प्रशासन को इनपुट दे सकता है और किसी कार्यक्रम के इम्प्लीमेंटेशन में अगर कहीं परिवर्तन की जरूरत है तो उसकी भी जानकारी संबंधित डिपार्टमेंट के साथ शेयर की जा सकती है। अनीता जी, आपके सुझावों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं मानता हूं सिविल सोसाइटी का राष्ट्र निर्माण में अतुलनीय योगदान है। आम जनता की बुनियादी सुविधाओं से लेकर प्राकृतिक आपदा में सिविल सोसाइटी प्रशासन की एकजुटता अनेक अप्रतिम उदाहरण हमारे सामने हैं। हमारे देश में सिविल सोसाइटी की गौरवशाली परंपरा रही है और मैंने स्वयं जम्मू में सेवा भावना द्वारा किए जा रहे योगदान को नजदीक से देखा है। आपके सुझाव पर मैं एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरीज की मीटिंग में आवश्यक निर्देश जरूर दूंगा। मैं आप सभी से अनुरोध करूंगा, रचनात्मक कार्यक्रमों के माध्यम से सामाजिक विकास की प्रक्रिया को गति दें तथा प्रशासन द्वारा चलाए जा रहे जन कल्याण कार्यक्रमों की जानकारी लोगों तक पहुंचाएं। मुझे पूरा यकीन है कि सिविल सोसाइटी की भागीदारी से उन वर्गों तक योजनाओं को पहुंचाने में आसानी होगी जिनके कल्याण के लिए ये कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। एक छोटी सी कहानी है। महात्मा बुद्ध का एक गांव में आगमन हुआ और उस गांव के किसान के घर में उन्होंने रुकने का फैसला किया। किसान और उसका परिवार मिलकर रोज उनकी आवभगत करता और दिन के वक्त बुद्ध उस किसान के साथ उसके खेत तक चले जाते थे। वह किसान खेतों में काम करता रहता और बुद्ध वहीं पेड़ के नीचे बैठकर ध्यान करते और कभी कोई मिलने आता तो उसके साथ बैठकर बातचीत करते। यह सिलसिला कई दिनों तक चला। आखिर एक दिन किसान ने कहा, भगवान, रोज मैं आकर खेतों में काम करता हूँ और आप चुपचाप पेड़ के नीचे बैठे रहते हैं और थोड़ा बहुत लोगों से बातचीत कर लेते हैं। मेरे मन में एक जिज्ञासा है, किसान तो खेत कल्टीवेट करता है, लेकिन आप लोगों से जो बातचीत करते हैं उससे आप क्या कल्टीवेट कर रहे हैं? बुद्ध उस किसान की तरफ देखकर मुस्कराए और बोले, मैं भी किसान हूं, शायद तुमने मुझे पहचाना नहीं। हालांकि मेरा खेत और मेरी फसल तुमसे थोड़ी भिन्न है। मैं जागरूकता की फसल बो रहा हूं। जो लोग भी मेरे पास आकर बैठते हैं, मैं उनके अंदर कर्तव्यों का बीज बो रहा हूं। मैं उन्हें सही रास्ते पर चलकर जीवन यापन और अपने समाज के प्रति कर्तव्यों के बारे में बताता हूं। यह भी एक बीज है जिसे मैं उनके मन और आत्मा में बोने की कोशिश कर रहा हूं। धीरे धीरे सही समय पर यह फूल बनेंगे और समाज को इसका लाभ मिलेगा। प्यारे भाइयों और बहनों, यह सच है, हम जैसा बीज बोएंगे वैसी ही फसल तैयार होगी। सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस तथा समाज के सभी प्रबुद्ध नागरिकों का दायित्व है कि उपेक्षित और वंचित वर्गों से संवाद स्थापित करें, प्रशासन के कार्यक्रमों के बारे में उन्हें जागरूक करें ताकि उन्हें योजनाओं का लाभ मिल सके और उनके अंदर भी आत्मगौरव की भावना पैदा हो। कुलगाम की साहिना अख्तर इसी तरह अपने जिले की महिलाओं में स्वावलंबन का बीज बोने का काम कर रही हैं। उन्होंने शॉल वीविंग की कला को सिर्फ अपने तक सीमित नहीं रखा है। वो अपने एरिया की महिलाओं को मुफ्त कोचिंग दे रही हैं ताकि वो आत्मनिर्भर बन सकें। साहिना ने ऐसी 20 महिलाओं को प्रशिक्षित किया है और उनका ये अभियान अनवरत जारी है। मैं साहिना को इस नेक काम के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ। जम्मू से पूनम शास्त्री ने पुरातत्व संरक्षण के संबंध में कुछ अत्यंत रोचक सुझाव मुझे भेजे हैं। उनका पहला सुझाव है कि स्कूलों में बच्चों को यूटी के सांस्कृतिक धरोहरों के बारे में जानकारी दी जानी चाहिए ताकि वह अपने आसपास मौजूद अनेक ऐतिहासिक स्थलों से परिचित हो सकें। उनका दूसरा सुझाव है कि आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट द्वारा किए जा रहे संरक्षण के कामों के लिए अलग अलग फील्ड एक्सपर्ट्स को शामिल करना चाहिए ताकि उनके कंजर्वेशन का काम सुनियोजित तरीके से किया जा सके। पूनम ने आगे लिखा है कि केंद्र सरकार के एडॉप्ट हेरिटेज, अपनी धरोहर अपनी पहचान को बैक टू विलेज अभियान की तरह पूरे जम्मू कश्मीर में चलाना चाहिए और कम्युनिटी फंडिंग के जरिए इनके रखरखाव की जिम्मेदारी तथा जवाबदेही तय होनी चाहिए। पूनम, आपके सुझावों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कुछ हफ्ते पहले ही मैंने आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट की रिव्यू मीटिंग ली थी। यूटी लेवल की कमेटी द्वारा चिन्हित 75 धरोहरों के कंजर्वेशन, प्रिजर्वेशन का काम जल्द शुरू किया जाएगा। लगभग सभी स्टेक होल्डर्स को इस कार्यक्रम में शामिल किया गया है। आपके सुझावों को ध्यान में रखते हुए सभी फील्ड के एक्सपर्ट्स की मौजूदगी सुनिश्चित करने के लिए मैंने आवश्यक निर्देश दिए हैं। बच्चों को अपने सांस्कृतिक, ऐतिहासिक हेरिटेज से परिचित कराने के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुशंसा के अनुरूप Jammu Kashmir school board of education ने कदम उठाने शुरू कर दिए हैं। मैं मानता हूं कि ज्ञान वही है जिससे सुगंध उठे और सिलेबस में इसी भावना को आधार बनाया जा रहा है। इस वर्ष से कक्षा छह से आठ तक के बच्चों के लिए सोशल साइंस पाठ्यक्रम में जम्मू कश्मीर तथा देश की महान हस्तियों और ऐतिहासिक जगहों से संबंधित कंटेंट उपलब्ध कराए गए हैं। एडॉप्ट हेरिटेज का सुझाव प्रशंसनीय है। पिछले वर्ष जिंदल ग्रुप ने निशात गार्डन तथा शालीमार गार्डन को एडॉप्ट किया था, जो जम्मू कश्मीर के लिए बिल्कुल एक नई शुरुआत थी। जम्मू डिवीजन में जिंदल ग्रुप ने प्राचीन आध्यात्मिक सांस्कृतिक विरासत शिवखोड़ी के रेस्टोरेशन की स्टडी भी कंप्लीट कर ली है और जल्द ही एमओयू साइन होने के बाद उस पर काम भी शुरू कर दिया जाएगा। इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं सभी प्रबुद्ध नागरिकों से अनुरोध करना चाहूंगा कि वो अपने अपने इलाके में ऐसे प्राचीन स्थलों की पहचान करें, उससे संबंधित जानकारी ब्लॉक अधिकारी या डिप्टी कमिश्नर्स को ब्लॉक दिवस के माध्यम से पहुंचाएं।
मैं पंचायती राज संस्थाओं के सभी जनप्रतिनिधियों का भी इस अभियान से जुड़ने का आह्वान करता हूँ। आजादी के अमृत काल खंड में प्रशासन प्राचीन धरोहरों के रखरखाव तथा अनसंग हीरोज की गाथा को जागृत करने का प्रयास कर रहा है और जनभागीदारी की भावना से इस दिशा में हम आवश्यक परिवर्तन करने में अवश्य सफल होंगे। जम्मू की उमा शर्मा ने यूटी में लिटरेरी कल्चर को प्रमोट करने के संबंध में एक सुझाव भेजा है। उमा जी ने लिखा है कि जम्मू में एक वार्षिक लिटरेरी फेस्टिवल आयोजित करना चाहिए ताकि टैलेंटेड लेखकों को पहचान मिल सके। उन्होंने एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस तथा शहर में प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स को बुक कैफे या लाइब्रेरी कैफे खोलने के लिए प्रोत्साहित करने का सुझाव भी दिया है। उनका तीसरा सुझाव है कि जम्मू कश्मीर प्रशासन को लाइब्रेरीज के डिजिटाइजेशन की प्रक्रिया को तीव्र करना चाहिए, जिससे इस योजना का लाभ सभी एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस तथा बच्चों को मिल सके। उमा जी, आपके सुझावों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं समझता हूँ शारदा पीठ नाम से विख्यात जम्मू कश्मीर में अथाह लिटरेरी टैलेंट है और अनेक भाषाओं के रचनाकारों ने वैश्विक ख्याति अर्जित की है। इसी को ध्यान में रखते हुए गत वर्ष 2021 से जम्मू तथा कश्मीर दोनों डिवीजन में वार्षिक लिटरेरी फेस्टिवल शुरू किया गया। पिछले साल एक फेस्टिवल गुलमर्ग में तथा दूसरा फेस्टिवल पटनी टॉप में आयोजित किया गया था। दोनों स्थानों पर जम्मू कश्मीर तथा देश के जाने माने लेखकों के अलावा नए लेखक और कवि भी आमंत्रित किए गए थे। मैं स्वयं उन दोनों फेस्टिवल्स में शामिल था। मैं सभी श्रोताओं की जानकारी के लिए बताना चाहूंगा कि अब यह फेस्टिवल हर साल आयोजित किए जाएंगे। जहां तक बुक कैफे, लाइब्रेरी कैफे शुरू करने का सुझाव है, मैं कहना चाहूंगा यह अत्यंत ही उत्तम सुझाव है। देश के अनेक शहरों में आजकल ऐसे कैफेज सफलतापूर्वक चल रहे हैं। मैं आप जैसे लेखकों तथा सभी नागरिकों से भी गुजारिश करूंगा कि वे अपने सोशल सर्कल में एंटरप्रेन्योर्स को इस तरह के वेंचर के लिए प्रोत्साहित करें। मैं भरोसा देता हूं कि प्रशासन उनकी पूरी मदद करेगा। मैं नौजवानों से भी आग्रह करता हूं कि मिशन यूथ आपके स्वरोजगार के लिए एक दर्जन से अधिक योजनाएं चला रहा है। आप उसका लाभ उठाकर आवाम में बदलाव की शुरुआत कर सकते हैं। पिछले तीन वर्षों में एंटरप्रेन्योरशिप को लेकर जम्मू कश्मीर के नौजवानों की धारणा में बड़ा परिवर्तन आया है। सिर्फ एक योजना पीएमईजीपी के अंतर्गत पांच लाख बीस हजार नौजवानों को रोजगार के अवसर प्राप्त हुए हैं और पिछले वर्ष इस योजना से जुड़कर एक लाख तिहत्तर हजार युवक स्वावलंबी बने हैं। बुक कैफेज जैसे अनेक ऐसे आइडियाज हैं जो युवाओं के लिए रोजगार का बेहतरीन एवेन्यू बन सकते हैं।
प्यारे भाइयों और बहनों, मैं नौजवानों को समाज का जीवन रक्त मानता हूं और वही आर्थिक विकास तथा सामाजिक प्रगति के संरक्षक भी हैं। उनकी आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए जम्मू कश्मीर प्रशासन की कोशिश लगातार जारी है। हमने अनेक सेक्टर में रिफॉर्म्स किए हैं ताकि प्रगति के अवसरों की कमी न हो। तीन वर्ष पूर्व एक नए जम्मू कश्मीर का आविर्भाव हुआ था, जो समानता तथा सामाजिक न्याय की भावना से संचालित हुए हैं। बहुत कम समय में प्रगति के प्रयासों द्वारा हम अनेक क्षेत्रों में क्रांति के शिखर पर खड़े हैं। IT industries, tourism, revenue, women entrepreneurs, youth empowerment, सभी क्षेत्रों में हम अधिक शक्तिशाली बनने की तरफ अग्रसर हैं। कार्यक्रम की शुरुआत में मैंने आजादी के अमृत महोत्सव के चार संकल्पों की चर्चा की थी। इस अभियान में आप सभी की सक्रिय भागीदारी आवश्यक है और मैं पुनः सभी सिटीजन से अनुरोध करता हूं कि सशक्त माध्यम बनकर इस अभियान की आवाज को मुखरित करें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। जय हिंद।